इन झूठों को पेंशन मिलेगी जो दो करोड़ रोजगार का जुमला देता है, उस झूठे को पेंशन मिलेगी जो पांच पांच ट्रिलियन अर्थव्यवस्था का सपना दिखाता है, देश गड्ढे में डुबा दिया। इन्हें ये पेंशन के अधिकारी हैं और सेना का जवान पेंशन का अधिकारी नहीं है। क्यों? आज देश की परिस्थितियों के जिम्मेदार हैं ये नरेंद्र दामोदर दास मोदी और भारतीय जनता पार्टी। देश के साथ धोखा किया है, देश के साथ विश्वासघात किया है। जब ये हिंसा हो रही है, आज क्यों नहीं हिंसा करने वालों के खिलाफ बुलडोजर चल रहा है? ये हमें धर्म सिखाएंगे कि धर्म क्या है। जो मुस्लिम समाज के परिवारों के घर उजाड़ रहे हैं, ये हमको समझाएंगे माला कौन पहनेगा, किस तरह की बातें करते हैं आप, कैसे हमारे धर्म को, सनातन धर्म का इस्तेमाल करके इस देश को गुलाम बनाया जा रहा है, इस बात को नहीं समझ पा रहे आप। क्योंकि दो कौड़ी के लोग जिनकी हैसियत नहीं, नशेड़ी, आज टीवी पर बैठकर हमें ज्ञान दे रहे हैं। ये राजनीति करने वाले, सफेद कुर्ता पजामा पहनने वाले हमको धर्म सिखाएंगे? उनके द्वारा जो लिस्ट बनाई है, जनता ने भी तो लिस्ट बना ली है। भारतीय जनता पार्टी चोर है, झूठी है, जुमलेबाज है। आज वही तो आक्रोश देश में दिखाई दे रहा है। ये सच्चाई है, छुपेगी नहीं। चाहे कितना भी anjana om kashyap प्रचार कर ले, और ये जो जवाबदेही करते हैं ना सरकार की, मोदी जी के मुंह में तो आवाज नहीं है, सामने आ नहीं सकते क्योंकि इतने झूठ बोल चुके हैं कि जनता के सामने आएंगे किस मुंह से। नहीं, केवल देश की जनता को बेवकूफ बनाना। वो मंदिरों में घूम रहे हैं, यहाँ भूखे लोग मर रहे हैं। नरेंद्र मोदी जी की विफलता भारत सरकार की विफलता है, हर मुद्दे पे फेल है भारत सरकार। आज जो देश में हिंसा हो रही है, उस हिंसा का जिम्मेदार भारतीय जनता पार्टी देश की विपक्षी पार्टियों को बनाने का प्रयास कर रही है। लेकिन वास्तविकता ये है कि आज जो हिंसाएं हो रही हैं वो नरेंद्र मोदी जी और भारत सरकार के झूठ के कारण हो रही हैं। दो करोड़ रोजगार का वादा करके ठुनठुना पकड़ा दिया आज तक देश के नौजवान के हाथ में। बेरोजगारी के कारण आज देश का नौजवान आत्महत्या कर रहा है। आज हिंसा की वजह है भारतीय जनता पार्टी के नेताओं के द्वारा जो झूठ बोला गया देश में। आज हमारे देश की जीडीपी क्या है, आर्थिक स्थिति क्या है, आज आज इनका फेलियर हिंसा का रूप धारण कर चुका है।
लेकिन ये तो कहते हैं कि हम जो योजना लाए हैं इससे देश का कायाकल्प हो जाएगा, सेना का जो है सौंदर्यीकरण।
नोटबंदी लाए थे, उससे भी कायाकल्प कर रहे थे। हमारे देश के अर्थशास्त्रियों ने आगाह किया था, नरेंद्र मोदी जी ने अपने उद्योगपतियों के काले धन को सफेद करने के लिए नोटबंदी की, जिसके परिणाम आज तक हमारा देश भुगत रहा है। ऐसे ही किसान विरोधी बिल लाए थे, किसानों का भविष्य सुनहरा करना चाहते थे, वो भी किस, किसानों ने बड़े पैमाने पर आंदोलन किया, तब जाकर इस संकट से बच पाए। नरेंद्र मोदी जी की किसी नीति ने आज तक देश का हित नहीं किया है। जो ये सेना का जो ये agniveer योजना जो लाए हैं, इससे सेना का कोई लाभ नहीं होने वाला। आज वर्तमान में भारतीय जनता पार्टी में नेता हैं बीके सिंह, थल सेना के अध्यक्ष थे। जब कांग्रेस के शासन में इनको पैंतीस साल की नौकरी के बाद रिटायरमेंट दिया जा रहा था, तो कोर्ट के माध्यम से इन्होंने अपनी रिटायरमेंट ही छह महीने बढ़वाई। और जब आज सत्ता में बैठा है ये बीके सिंह, तो आज हमारे सेना के जवानों के, के चार साल में रिटायरमेंट ही सेना के अधिकार छीने जा रहे हैं।
नहीं, लेकिन जनरल बीके सिंह से जब टीवी वालों ने पूछा तो उन्होंने तो कहा कि इस योजना के बनाने में मैं शामिल ही नहीं हूँ, इसके बारे में कोई जानकारी नहीं मुझे।
तो देश को गुमराह क्यों कर रहे हैं? देश को हकीकत क्यों नहीं बताते? जब 35 साल की नौकरी करने के बाद कांग्रेस रिटायरमेंट ही दे रही थी तो कोर्ट क्यों गई ये? आज क्यों नहीं कहते ये जो बिल है ये सेना के हित में नहीं है? आप सेना की पेंशन खत्म कर रहे हैं और ये जो देश में अराजकता का माहौल फैला रहे हैं भारतीय जनता पार्टी के नेता, इनको पेंशन मिलेगी। जो अपनी अपनी जिंदगी और जो देश की सेवा कर रहा है, जो देश के लिए बलिदान दे रहा है, उसके लिए कोई रॉयल्टी नहीं भारत सरकार की ओर से।
नहीं तो रॉयल्टी दे रहे हैं ना, चार साल में जो है कम से कम चार साल बाद जब वो रिटायर होगा उसके पास बीस लाख रुपए होंगे, वो धंधे कर सकता है, कोई और काम कर सकता है।
आप पत्रकार होकर मजाक कर रहे हैं क्या? ये देश का सवाल है। भारतीय जनता पार्टी कहती है केवल 21 साल के लोग जो भर्ती के योग्य वही लोग इस चीज का विरोध करेंगे और जो विरोध कर रहे हैं वो संवैधानिक नहीं है। किस तरह की बातें कर रहे हैं टीवी चैनल पर एंकर बैठ के? सेना के जवान दिन हो या रात हो, ठंड हो या सर्दी हो, बर्फ पड़ रही हो या तूफान आ रहा हो, हमारे देश की सीमाओं की रक्षा करते हैं, उन्हें पेंशन नहीं मिलेगी। इन झूठों को पेंशन मिलेगी जो दो करोड़ रोजगार का जुमला देता है, उस झूठे को पेंशन मिलेगी जो पांच पांच ट्रिलियन अर्थव्यवस्था का सपना दिखाता है, देश गड्ढे में डुबा दिया। इन्हें ये पेंशन के अधिकारी हैं और सेना का जवान पेंशन का अधिकारी नहीं है, क्यों?
आप तो कह रहे हो कि ये सेना की देश की रक्षा करते हैं, बड़े देशभक्त हैं, और कंगना रनौत तो कह रही है ये तो ड्रग्स से पीड़ित हैं।
अरे ड्रग्स ड्रग्स पीने वाले कितने बार पकड़ी गई है, उसके उसकी बातों में अगर आकर आज हम विश्वास करेंगे तभी तो ये देश की परिस्थितियां हैं कि हम लोगों के बच्चे पढ़े लिख कर सुसाइड कर रहे हैं, क्योंकि दो कौड़ी के लोग जिनकी हैसियत नहीं, नशेड़ी, आज टीवी पर बैठकर हमें ज्ञान दे रहे हैं। ये राजनीति करने वाले, सफेद कुर्ता पजामा पहनने वाले हमको धर्म सिखाएंगे? धर्म क्या होता है? धर्म का ज्ञान केवल गुरु दे सकता है। ये तो अपने स्वार्थ में जिस जहां लाभ होता है उसी बात को कहते हैं। इनके चरित्र देखिए आप, आज देश की परिस्थितियों के जिम्मेदार हैं ये नरेंद्र दामोदर दास मोदी और भारतीय जनता पार्टी। देश के साथ धोखा किया है, देश के साथ विश्वासघात किया है। जब ये हिंसा हो रही है, आज क्यों नहीं हिंसा करने वालों के खिलाफ बुलडोजर चल रहा है? क्यों नहीं चल रहा है बुलडोजर?
उन्होंने कल आगाह तो किया है, उन्होंने बोला है कि हमारे ही बच्चे हैं, इनको हम समझा लेंगे धीरे धीरे।
और मुस्लिम समाज के लोग इनके बच्चे नहीं थे क्या? वे देश के नागरिक नहीं थे क्या? देश की आजादी में उनका योगदान नहीं था क्या? इस देश की तरक्की में उनका योगदान नहीं है क्या? किस तरह की गंदी राजनीति कर कर इस देश को विभाजित करने का जो षड्यंत्र कर रहे हैं राष्ट्रवाद के नाम पर, ऐसे लोगों के चेहरे आज जनता के सामने उजागर हो चुके हैं। उसी का परिणाम है कि आज देश आक्रोशित है। आज हिंसा की प्रमुख वजह यही है कि भारतीय जनता पार्टी ने देश के साथ विश्वासघात किया है। यही सत्य है, नहीं छुपेगा, नहीं छुपेगा ये सत्य। और आगे आने वाले दिनों में राहुल गांधी जी ने कहा था एक दिन वो आएगा कि इस देश का युवा डंडा लेके आएगा।
अब वो दिन दूर नहीं है, वो दिन दूर नहीं है।
लेकिन लेकिन वो तो सड़क पे कहीं है नहीं, इनके समर्थन में कहीं खड़े नहीं हुए, कहीं यही तो सबसे बड़ी कमी है कि विपक्ष कहाँ है इन बच्चों का सहारा देने के लिए।
आप लोग देख रहे हैं पिछले कई दिनों से उस व्यक्ति को प्रताड़ित किया जा रहा है जिसके नाम पर इस देश में मकान नहीं है, कोई प्रॉपर्टी नहीं है आज तक राहुल गांधी जी के नाम पर कोई प्रॉपर्टी नहीं है। आप इस बात को याद रखना, ईडी उन्हें परेशान कर रही है। जो लोग हमारे देश को लूट रहे हैं, जो लोग हमारे देश की संपत्ति उद्योगपतियों को ट्रांसफर कर रहे हैं, उन लोगों के खिलाफ कब ईडी जांच करेगी?
लेकिन भारतीय जनता पार्टी तो कह रही कि आप जैसे लोग इस देश के युवाओं को गुमराह कर रहे हैं पूरी तरीके
हम जैसे लोग आज जाग जागृत हुए हैं, कल तक मोदी जी की बातों में गुमराह थे, तमाम लोगों ने टेस्ट दे चुके हैं, उनके रिजल्ट आने थे। आज इन चीजों की जरूरत थी, इस बिल की जरूरत नहीं थी कि आपने agnipath agniveer योजना ला दी, योजना की जरूरत नहीं थी, भर्ती की जरूरत थी। आज
लेकिन लॉकडाउन में जो दो साल बच्चों ने नहीं कुछ कर पाए तो उसके लिए एज बढ़ा तो दी उन्होंने।
एज बढ़ा दी, अच्छा किया आपने, आप भर्ती कीजिए ना। आज तक जिस तरह से भारत, भारत की सेना में भर्तियां की जा रही थी, क्या वे भर्तियां सही नहीं थी? क्या हमारी देना, हमारी देश की सेना दुनिया में अपना स्थान कायम नहीं किए हुए है?
लेकिन
आज सेना को हाईटेक बनाने के लिए इस योजना की जरूरत नहीं है, सेना को सुविधाएं देने की जरूरत है, सेना को अच्छे हथियार देने की जरूरत है।
लेकिन आपने तो जो है गले में रुद्राक्ष पहन रखा है और आप विरोध कर रहे हो, तो आप खुद क्यों नहीं गए सेना में?
मेरे पिताजी ने सेना में नौकरी की है, सेकंड राजपूत में श्री उदयपाल सिंह सेंगर। मेरे चाचा जी ने 24 राजपूत में नौकरी करी है, श्री राम भगवान सिंह सेंगर। पूरा खानदान हमारा सेना में नौकरी करने वाला है, समझ में नहीं गए हम।
तो रुद्राक्ष पहनने वाले तो मोदी जी के समर्थन में रहते हैं, भारतीय जनता
रुद्राक्ष, रुद्राक्ष ये, ये कोई बात नहीं है, रुद्राक्ष का और मोदी जी का कोई लेना देना नहीं है। मोदी जी तो धर्म के नाम पर देश को गुमराह करते हैं। मोदी जी ने कभी धर्म का सही इस्तेमाल किया ही नहीं, केवल देश की जनता को बेवकूफ बनाना। वो मंदिरों में घूम रहे हैं, यहाँ भूखे लोग मर रहे हैं कि क्या जवाबदेही है? ऐसी कम, मंडल कमीशन लागू किया था जब जनसंघ की सरकार बनी थी हमारे देश में, तब ऐसे ही नौजवानों ने आत्महत्या की थी। ये हमें धर्म सिखाएंगे कि धर्म क्या है? जो मुस्लिम समाज के परिवारों के घर उजाड़ रहे हैं, ये हमको समझाएंगे माला कौन पहनेगा? किस तरह की बातें करते हैं आप? कैसे हमारे धर्म को, सनातन धर्म का इस्तेमाल करके इस देश को गुलाम बनाया जा रहा है, इस बात को नहीं समझ पा रहे आप।
लेकिन अगर इनके अंदर देश के प्रति इतनी भक्ति है, इतना ही सेवा भाव है, तो ये बसें तोड़ रहे हैं, ट्रेनें जला रहे हैं, चारों तरफ जो है आम पब्लिक परेशान हो रही है उसकी वजह से।
अरे मोदी जी जिम्मेदार है ना, आप झूठे वादे क्यों करते हैं? आपने जनता को सपने क्यों दिखाए आपने? आप देखिए नरेंद्र मोदी जी का प्रशासन, हमारे पूर्व, पूर्व गृह मंत्री हमारे पीवी चिदम्बरम जी का हाथ तोड़ दिया, हिंसा कौन फैला रहा है? कैसे टूटा हमारे देश के पूर्व गृह मंत्री का हाथ? हिंसा फैलाने वाले ये मोदी के लोग हैं। मोदी जी के झूठ के कारण हिंसा फैल रही है, कोई विपक्ष जिम्मेदार नहीं है। आप बताइए, आपसे कोई झूठ बोलेगा आप क्या करेंगे? योगी जी तो कहते हैं एक गाल पे थप्पड़ मारोगे तो आप क्या करोगे?
इनके नेता कहते हैं देश के गद्दारों को गोली मार। कौन है गद्दार? किसने किया विश्वासघात देश के साथ? किसने किया धोखा देश के साथ?
लिस्ट बनाई तो है उन्होंने तैतीस लोगों की।
उनके द्वारा जो लिस्ट बनाई है, जनता ने भी तो लिस्ट बना ली है। भारतीय जनता पार्टी चोर है, झूठी है, जुमलेबाज है। आज वही तो आक्रोश देश में दिखाई दे रहा है। ये सच्चाई है, छुपेगी नहीं। चाहे कितना भी anjana om kashyap प्रचार कर ले और ये जो जवाबदेही करते हैं ना सरकार की, मोदी जी के मुंह में तो आवाज नहीं है, सामने आ नहीं सकते क्योंकि इतने झूठ बोल चुके हैं कि जनता के सामने आएंगे किस मुंह से, किस मुंह से। तो ये जो मीडिया है ना, मेन स्ट्रीम मीडिया, ये जवाबदेही करती है आज भारत सरकार की, जिसके कारण ये हिंसा हो रही है।
तो इस इस देश में जो हिंसा हो रही है, सब प्रत्योग नहीं तो इसका समर्थन करते हैं आप,
नैतिक जिम्मेदार भाजपा। अरे मैं क्यों समर्थन करूंगा?
तो फिर आप कैसे कह रहे हैं भारतीय जनता, कम से कम उनकी तो भी ज़िम्मेदारी है ना जो नुकसान पहुंचा रहे हैं।
आप जब भारतीय जनता पार्टी चाहेगी तो हिंसा नहीं होगी। आप अपने इस बिल को वापस लीजिए, आप, आप हमारे जो रिक्त खाली जो पद हैं सेना के, उन सभी को भरिए। इस बात को क्यों नहीं समझते आप?
नहीं, फिर एक बात बताइए, अगर इनके अंदर देश प्रेम इतना ही है तो सेवा तो चार साल की हो चाहे चालीस साल की हो।
ऐसे कैसे चार साल की हो, चालीस साल की हो, अपने निजी स्वार्थ में आप सिस्टम के साथ छेड़छाड़ कर रहे हैं। जो अभी तक सेना में भर्ती की योजना थी वो क्या गलत थी? आज तक सेना में कभी डिफॉल्ट हुआ? हमारी सेना का नाम रोशन पूरी दुनिया में है। हमारी सेना की भर्ती आर्मी के माध्यम से ही होनी चाहिए, ठेकेदारी के माध्यम से नहीं। और सेना के जवान के पास पूरी रॉयल्टी होनी चाहिए। खुद पेंशन ले रहे हैं, सेना को पेंशन क्यों नहीं मिलनी चाहिए और नेताओं को पेंशन क्यों मिलनी चाहिए? आप बताइए मुझे।
नहीं तो ये तो यही तो कह रहे हैं कि पहले जो भर्तियां होती थी, अभी जो चार साल की इन्होंने निकाली, इससे तो देश के हर घर से जो है सेना का भर्ती उसको मौका मिलेगा उसमें जाने के लिए।
अरे जुमला है, अभी अभी गृह मंत्रालय ने बैठक करके आरक्षण और दे दिया, लालच दे रहे हैं। आरक्षण के नाम पर हमारे देश में कुछ लोगों को मतलब शांत करना चाहते हैं लालच के माध्यम से। अभी तक आरक्षण में कितनी नौकरियां मिल गई जब से आठ साल से आए हैं मोदी जी। ये जुमलेबाज हैं, ये हमारे साथ आपके साथ धोखा कर रहे हैं। कब समझोगे? आज देश की जीडीपी कहाँ है? पांच ट्रिलियन की बात करते हैं। अरे बराबर में ले आओ, इक्वली कर लो। पांच ट्रिलियन का सपना बाद में ही देख लेना, उन्हीं उन्हीं परिस्थितियों में लाओ जहां से देश लिया था आपने। आप मेरे देश की सभी कंपनियों का आपने निजीकरण कर दिया। आप बताइए हमें बेवकूफ कब तक बनाएंगे आप? कब तक ये टीवी वाले इस तरह से देश को भ्रमित करेंगे, जिसका अंतिम दंड है ना, ये खुद भी भोगेंगे।